आरादना पिता आरादना आरादना येशु आरादना आरादना विता आरादना आरादना येशु आरादना आरादना आत्मा आरादना आरादना तेरी आरादना आरादना आत्मा आरादना आरादना तेरी आरादना करू दिल छे तेरी आरादना बुरे मंचे गाउ तेरी सना आरादना विता आरादना ये सु आरादना आरादना आत्मा आरादना तेरी आरादना बटक रहा था मैं दुनिया में ना पाया सच को वहा बटक रहा था मैं दुनिया में ना पाया सच को वहा इक तू ही है ये सुराजा जो है सच का दरिया तेरी हम दो सना गाओं तेरे ना में बढ़ता जाओं आरादना पिता आरादना आरादना ये सुरादना आरादना आत्मा आरादना तेरी आरादना आरादना आत्मा आरादना तेरी आरादना इस दुनिया को तुने बनाया सब चीजों को तुने सजाया इस दुनिया को तुने बनाया सब चीजों को तुने सजाया दरती अंबर सब मिन गाए पेड़ पादे और नदिया दरती अंबर सब मिन गाए पेड़ पाढ़े और रदिया तेरी हम दोसना गाएं तेरे नामे बढ़ते जाएं आरादना पिता आरादना आरादना आत्मा आरादना तेरी आरादना आरादना आत्मा आरादना आरादना तेरी आरादना आरादना पिता आरादना आरादना इसु आरादना आरादना इसु आरादना आरादना आत्मा आरादना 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 इसु आरादना आरादना आत्मा आरादना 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 आत्मा आरादना आरादना आराद आरादना, आरादना, तेरी आरादना, पूरी भक्ती के सारादना, आत्मा आरादना, आरादना, तेरी आरादना, आरादना, पिता आरादना, आरादना, येसु आरादना, आरादना, पिता आरादना, आरादना, येसु आरादना, आरादना, पिता आरादना, पूरी शंदी के साथ सब लोग मिलकर पूरे परिवार के साथ मिलकर पिता आरादना आरादना के सु आरादना आत्मा आरादना दिनिया आरादना आरादना आत्मा आरादना आरादना तेरी आरादना आरादना खता आरादना आरादना ये सु आरादना आरादना वेता आरादना आरादना ये सु आरादना हालेलुया येसु की स्तुधी हो येसु को धन्यवाद येसु की अराधना हो येसु की महिमा हो येसु को धन्यवाद येसु को धन्यवाद इसा ने उत्तर दिया जो मुझे प्यार करेगा वह मेरी शिक्षा पर भी चलेगा वह मेरी शिक्षा पर भी चले मेरा पिता उसे प्यार करेगा और हम उसके पास आकर उसमें निवास करेंगे प्रभु कहता है मैं वो प्रभु हूँ जो तुमें स्वस्थ करता हूँ तुम अपने प्रभु ईश्वर की सेवा करोगे और वह तुमें सुरक्षित रखेगा तुम्हारे अनजल को आशिरवात देगा और बिमारियां तुमसे दूर रखेगा हलेलुया हे प्रभु हे मेरे ईश्वर मैंने तुझे पुकारा और तुने मुझे स्वास्त प्रदान किया हे प्रभु येसू मैं तेरे चर्णों में आया हूँ मुझ पर दया कीजिए मुझ पर दया कीजिए मैं आपकी अराधना करता हूँ मैं आपकी महिमा गाता हूँ आपकी जैजे कार करता हूँ हालेलुया हे प्रभु येसू मैं आपकी उपस्ति के लिए आपको धनिवाद देता हूँ आपको धन्यवाद देता हूँ आलेलूया प्रियजनों प्रभु ये शुकी सामर्थवान और जीवित उपस्तती में इस वक्त हम बैठे हुए हैं आप जहां कहीं भी इस अराधना में भाग ले रहे हैं प्रभु आपको सपर्ष करें आपके परिवार को सपर्ष करें प्रभु का सानिध आपके घर में उतरें प्रभु का बच्छन कहता हैं जहां पर दो या तीन मेरे नाम से एक अत्र होते हैं मैं उनके बीच में हाजिर रहता हूँ प्रियजनों इस वक्त आप जितने भी लोग इस ओनलाइन प्रार्थना में मेरे साथ एक मन हैं एक प्राण हैं और सब मिलकर प्रार्थना कर रहे हैं तो प्रभु आपके वीच में बिराजमान हैं जब हम उसे पुकारते हैं वो हमारी पुकार को सुनता है और हमें उत्तर देता है जब हम उसकी दुहाई देते हैं तो वो हमारी दुहाई को सुनता है स्त्रोत संख्या 65 में हम पढ़ते हैं परमिश्वर का वचन कहता है लोग तेरे पास आते हैं क्योंकि तू उनकी प्रार्थनाओं को सुनता है ये सुन्दर मौका है प्रभू ने हमें दिया जिससे की हम उसकी अराधना कर सकें उसकी महिमागा सकें उसकी प्रशंसा कर सकें उसका धन्यवाद कर सकें अपने जीवन में हर प्रकार की रोग बिमारी से हम आजाद हो जाएं हमारे मन में जो दोश भावना हैं उससे हम आजाद हो जाएं येशु की आत्मा हम सभी लोगों को सपर्ष करें प्रभु का वचन कहता है जब तक पवित्र आत्मा तुम पर ना उतरे तब तक तुम में से कोई भी नहीं कह सकता कि इसा ही प्रभु है वो पवित्र आत्मा आईए हम उससे प्रार्थना करें हम पर अधिकार ले और हमें आशीश प्रदान करे प्रभु से कहना कि हे प्रभु अपनी आत्मा को डेजिये जिससे कि मेरा दिल तेरा घर बन जाए मेरा घर तेरा सिहासन बन जाए मेरी आत्मा तेरा सिहासन बन जाए मैं प्यासा हूँ प्रभु मैं भूखा हूँ प्रबु, मैं तेरे बिना कुछ भी नहीं हूँ, मैं अखेला हूँ प्रबु, मुझे सामर्थ दीजिये, मेरे परिवाहर में आजाईए प्रबु, अपने प्रेम का अनुभव मुझे प्रदान कीजिये, मैं निर्बल हूँ, मैं दूर्बल हूँ, ना चाह आत्मा आपिजा आत्मा आत्मा आपिजा आत्मा मेरा दिल तेरा घर है इस घर में आत्मा मेरा दिल तेरा घर है इस घर में आत्मा आत्मा आपिजा आत्मा आत्मा आपिजा आत्मा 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 में तेरे लिए द्यासा हो मैं तेरे लिए पुका हो ने तेरे लिए रूहा, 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 अभी जा रूहा, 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 अभी जा रूहा, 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 अभी जा रुवा, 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 अभिछा आत्मा, आभिछा, आत्मा आत्मा, आभिछा, आत्मा यारे भाईयो और वेहनों, ये शुकी आत्मा, हमारे परिवार में, हमारे जीवन में अधिकार ले वो सत्य का आत्मा रभु कहता, जब तुम पर उधर आएगा, तो तुमें स्वतंत्र कर देगा तुम भिन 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 भाशाएं बोलने लगो, तुम सब के सब उसके सानेत से भर जाओगे वो सत्य की आत्मा, तुमें सत्य के विशे में समझा देगी इसलिए वो पवित्र आत्मा आपके परिवारों में इस वक्त चा जाएं आप में से एक-एक धिक्ति को अपने अधिकार में ले लें और आपके जीवन में सामर्थ, चंगाई, शान्ति और प्रेम को भर दें तेरे बिना में कुछ भी नहीं, सामर्थ अपना दे दे मुझे तेरे बिना में कुछ भी नहीं, सामर्थ अपना दे दे मुझे रुआ, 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 रुआ अभी जार रुआ, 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 रुआ अभी जार रुआ, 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 रु आत्मा, आत्मा, आभी जाँ आत्मा, आभी जाँ आत्मा, आभी जाँ आत्मा हलेलुया हे प्रभु येसु मैं आपसे प्यार करता हूँ आपकी महिमा गाता हूँ हे प्रभु येसु मैं उन लोगों के लिए शमा मांगता हूँ जो आपको प्यार नहीं करते हैं आपसे प्रेम नहीं करते आपके लोगों पर अत्याचार करते हैं उन्हें शमा कर दीजिए हे प्रभु येसु अपने भक्तों के परिवारों में अपना अधिकार लीजिए मैं आपकी अराधना करता हूँ हे प्रभु येसु पवित्र वचन कहता है प्रभु उसे रोगशया पर सांत्वना देता और उसका बिस्तर बदलता है मैंने कहा मैंने कहा रभु मुझपर दया कर मुझे चंगा कर क्यूंकि मैंने तेरे विरुद पाप किया है हलेलूईया रभु का वचन कहता है स्त्रोथ संख्या कुछ लोग अपने कुकर्मों के कारण बिमार पड़ गए थे वे अपने पापों के कारण कश्ट जेल रहे थे प्रभु दुखियों को दिलासा देता और उनके गावों पर पटी बांता है हे प्रभु येशू मेरे परिवार पर मेरे जीवन पर दया किजिये अलेलूईया प्रिये जनो आज हम में से कई लोग शारिरिक रोगों से ज़ादा आंतरिक रोगों से पेडित हैं। इसलिए उनके लिए निहायत ही जरूरी है कि प्रभु उन्हें आंतरिक चंगाई प्रदान करें। बाहरी चोटें और गाव तो अच्छे हो जाते हैं। परन्तु हिर्दे और आत्मा में लगे गाव जल्दी नहीं भरते हैं। इसलिए हम सभी लोगों को आंतरिक चंगाई की आवशक्ता हैं। परिवारों को आंतरिक चंगाई की आवशक्ता हैं। ब्रक्तिगत रूप से लोगों को आंतरिक चंगाई की आवशक्ता है हम लोग सोचते हैं कि हम लोग खोश हैं परन्तो वास्तव में अपने आप से पूछ के देखिए कि क्या आप सच में खोश हैं क्या आप सच में प्रभु में आनंद मनाते हैं यदि आप सच में खुश हैं तो आप अपने भाई, अपनी बहन, अपनी माँ, अपने पिताजी को अवश्य शमा कर पाएंगे आज बहुत से लोग पीडित हैं ऐसा नहीं कि उनके पास खाने को नहीं, पीने को नहीं या रहने को घर नहीं परन्तु अगर वो पीडित हैं तो इसलिए क्योंकि उनके कई दुश्मन हैं, दुश्मनी से पीडित हैं कुछ लोग क्रोध से पीडित हैं, कुछ लोग शमा नहीं कर पाते हैं, इसलिए पीडित हैं तो कुछ लोग अकेले पन के शिकार हैं, तो कुछ लोग बहुत अधिक जिद्धी हैं, कई लोग बुरी आदतों में फसे हुए हैं, जैसे नशा, ड्रग्स, वासना, गलत रिष्टे, हर प्रकार की बुराई उनके मन में निवास करती हैं। अंदुरूनी रोगों से आज लोगों को छुटकारा पाने की आवशक्ता हैं। प्रभु का वचन कहता हैं, यदी जड़ पवित्र है, तो पेड पवित्र होगा, और यदी पेड पवित्र है, तो फल भी पवित्र होगा। आज आपके परिवारों के लिए प्रभु का ये संदेश है कि अपने परिवार में प्रभु को प्रथम स्थान दें। क्योंकि प्रभु ये कहता है जो मेरा आदर करते हैं, मैं उनका आदर करता हूँ। और जो मुझे तुछ जानते हैं, मैं भी उन्हें तुछ जानता हूँ। आज प्यारे भाईयों और बेहनों, परिवारों में प्रेम का अभाव है, पती पत्नियों में प्रेम का अभाव है, बच्छों और माता-पिता में प्रेम का अभाव है, इसलिए घरों में लडाई जगडे हैं, तनाव हैं, मन मुटाव हैं, और प्रभू की आँखें सब संतियोहन के पहले पत्र में हम पढ़ते हैं जहां पर प्रेम नहीं है वहां पर इश्वर का निवास नहीं है तो क्या आप चाहते हैं कि प्रभू आपको स्पर्श करें तो क्या आप चाहते हैं कि वो आपको चंगा करें प्रिये जनो तो प्रभू से कहना जी हाँ प्रभू मैं चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि आप मुझे चंगा करें, मेरे परिवार को प्रेम से भर दें, जो मनमुटाव, कलेश, लड़ाई, जगडे, अनेक प्रकाहार की बुरी बातें मेरे जीवन में ए प्रभू मुझ पर देया कर, मेरे परिवार पर देया कर, मेरे बुजर्गों पर देया कर प्रभू, तेरी आत्मा हम पर अधिकार ले, अनेक चोटें लोगों के शरीर पर शायद ना हों, लेकिन दिल पर अवश्य हैं, हर व्यक्ति किसी ना किसी चोट को अपने शरीर में लेकर जीने का प्रया कर रहा है और जब मौका आता है तो प्यारे भाईयों और बेहनों वो बोल उठता है तो मनुष्य की तरहां विक्सित होने के लिए ना केवल हमें रोटी, कपड़ा और मकान की आवशकता है हमें तो प्रभू के प्रेम उसके सानिध की आवशकता है इंसान एक सामाजिक प्राणी है प्रेम उसके जीवन का केंदर बिंदू है प्रेम परिवार का आधार स्थम्व है और यदि परिवार में प्रेम नहीं है तो वहाँ पर इश्वर नहीं है क्योंकि जो प्रेम नहीं करता संत पौलुस लिखता है योहन के पहले पत्र में कि वो इश्वर को नहीं जानता इसलिए कई लोगों के जीवन में ये आंतरिक चोटें लगी हुई है therefore we need inner healing अब आप में से कई लोग आश्चिरे चकित हो जाते हैं कि ये आंतरिक चंगाई है क्या चीज़ what is this inner healing त्यारे भाईयों और बहनों कई लोगों के जीवन में बचपन से क्रोध भरा हुआ है हो सकता है कि उसके prenatal experiences ही ऐसे हो हो सकता है घर की प्रथम पाठशाला में बचपन में ही युवावस्था से ही उसे वह प्रेम ना मिला हो हो सकता है उसके माता पिता कठोर रहे हो हो सकता है उन्हें वह समय ना दे पाए हो हो सकता है बच्चों को घर में प्यार ना मिला हो हो सकता है आपको बड़ों से प्यार ना मिला हो इसलिए आप प्यार को इधर उधर खोजने की कोशिश करते हैं और इसी खोज में आप बह जाते हैं और परिवार तूट जाता है रिष्टा तूट जाता है प्यारे भाईयों और बेनों हो सकता है माता पिता ने बच्चों को प्यार न दिया हो हो सकता है बच्चों में नफरत पैदा हो गई हो कभी-कभी एक भाई अपनी बेहन को शमा नहीं कर पाता है भाई भाई को शमा नहीं कर पाता है ये दिल पर चोटे हैं, जानते हैं क्यों? क्योंकि हो सकता है, परिवार में प्रेम न मिला हो दुख मिला हो, कश्ट मिला हो इन लॉस के द्वारा, माता पिथा के द्वारा बच्पन में बच्चे को यह प्रेम न मिला हो तो आत्म विश्वास की कमी हो जाती है उदासी चाने लगती है अकेला पन काटने लगता है हीन भावना आने लगती है बच्चे की हसी मानलो उड़ाई गई है तो उस बच्चे के अंदर भी विश्वास की कमी आ जाती है हीन भावना आ जाती है प्यारे भाईयों और बेनों बच्चपन से ही हो सकता है बच्चे को डर लगता हो कभी-कभी लोग बड़े होने के बावजूद डरते हैं उन्हें भै लगता है अंधेरे कमरे में जाना नहीं चाते हैं उचाई पर खड़े होना नहीं चाते हैं पानी को देखकर डर लगता है और ऐसी तमाम बाते हैं प्यारे भाईयों और बैनों किसी को पूर्शों से डर लगता है तो किसी को स्त्री से डर लगता है तो हमें क्या करना चाहिए अपने शोक को व्यक्त करना चाहिए अपने दुखों को जाहिर करना चाहिए लोगों से बात करनी चाहिए पिता से परामर्ष करना चाहिए येशु के बचन पर विश्वास करने की आवशकता है पेतरुस जो प्रभू का चेला था उसने येशु को अस्विकार कर दिया था उसने कहा मैं येशु को जानता ही नहीं हूँ मैं तो ये भी नहीं जानता हूँ कि वो आदमी है कौन प्यारे भाईयो और बेनो जब इसा ने उसकी और मुड कर देखा तो पेतरुस फूट फूट कर रोने लगा पेतरुस फूट फूट कर रोने लगा एक पापिन स्थ्री आई जब वो एक शास्त्री के घर में बैठे हुए थे भोजन करने के लिए वहाँ पर बैठे हुए थे तो प्यारे भाईयो और मेनो ये पापिनी स्थ्री आती है और ये सुके पेरों को अपने आशुओं से बिगोने लगती है रोती जाती है अपने अंदर की जो हीन भावना थी दोश भावना थी उन आशुओं के जरिये वो व्यक्त करती जाती है आज हम में से भी बहुत से लोगों को इस हीन भावना को व्यक्त करने की आवशक्ता है त्यागने की आवशक्ता है प्रभु को समर्पित करने की आवशक्ता है प्रभु के सानिद्ध में बैठ कर आसू बहाने की आवशक्ता है प्रभु के प्रेम को अनुभव करने की आवशक्ता है बीते जीवन की घटनाओं को प्यारे भाईयों और बेनों सिरे से देखना हमारे पास सवालों के जवाब नहीं है अगर आप घटनाओं को याद करते रहेंगे बीते दिनों की बातों को याद करते रहेंगे तो कुछ होने वाला नहीं है उन्हें पीछे छोड़ने की आवसकता है उन्हें पीछे छोड़ने की आवशक्ता है और प्रबु हमें स्वास्त और चंगाई प्रदान करेगा क्योंकि प्रबु येशु कहता है यूहन कंसू समाचार अध्याय 15 बद संख्या 5 मुझसे अलग रहकर तुम कुछ भी नहीं कर सकते हो असमर्थता की इस सच्चाई को समझने की आवशक्ता है प्रयजनो आप जितने भी लोग इस वक्त इस अराधना में भाग ले रहे हैं कि आप सब काम को नहीं कर सकते हैं केवल परमेश्वर सब कारियों को कर सकता है हम लोग असमर्थ हैं और इस असमर्थता की सच्छाई को समझने की आवशक्ता है सालों से लोगों ने यही सोचा और वे धोका खाते रहें वो धोका खाते रहें उन्होंने सोचा कि वो सब कुछ कर सकते हैं सब कुछ उनके अधिकार में है लेकिन ऐसा नहीं था संत पोलुस फिलिपियों को लिखता है अध्याय 4 बद संख्या 13 में कि जो मुझे बल प्रदान करते हैं मैं उनकी सहायता से सब कुछ कर सकते हैं और वो प्रबु येसु हमें बल प्रदान करते हैं जिसकी सहायता से मैं और आप सब कुछ कर सकते हैं येसु हमें ऐसा कुछ भी नहीं देते जो हम सहन न कर पाएं उस सफलता के तीन नियम देते हैं प्यारे भाई और बेना खुश रहना प्रबु की ओर द्रिष्टी लगाना आनन्दित हो जाना पवित्रताई का जीवन व्यतीत करना धार्मिक्ता की खोज में लगे रहना और वो कहता है बाकी की चीजें तुम्हें यूहीं मिल जाएंगी हालेलूया येसु की स्तुती हो येसु को धन्यवाद हे प्रभु येसु आपके प्रेम के लिए मैं आपको धन्यवाद देता हूँ हे प्रभु येसु आपका वच्छन कहता है ठके मांदे और बोज से दबे हुए लोगो तुम सब के सब मेरे पास आओ मैं तुम्हे विश्राम दूँगा मेरा जुआ अपने उपर ले लो और मुझ से सीखो मैं स्वभाव से विनम्र हूँ हलेलुया तो आईए प्रभु से हम प्रार्थन करें कि प्रभु हमें आंतरिक चंगाई प्रदान करें हेशु का लहू हमें आंतरिक चंगाई प्रदान करता है हमें शुद्ध करता है हमें चंगा करता है वो मुप्ती दाता है वो धार करता है वो हमारा रक्षक है अगर कोई व्यक्ती बीमार है आंतरिक चंगाई पाना चाता है किसी के जीवन में दोश भावना है गिल्ट फीलिंग है तो आज प्रभु को समर्पेद कर देना Tonight He is going to do miracle in your life वो आज की रात्री आज के दिन में आपके जीवन में चमतकार करने जा रहा है प्यारे भाईयों और बहनों आई यह हम प्रभु से कहें हे प्रभु मुझे डिप्रेशन की दुष्ट आत्मा से अजाद कर मुझे प्रभु येशु निश्चन तान्ता की दुष्ट आत्मा से अजाद कर क्रोध की आत्मा से मुझे अजाद कर मैं तेरे पास आ रहा हूँ छूले मुझे सपर्ष कर ले मुझे मैं तेरी चरणों में आया हूँ ये सुशु मुझे शुशु मेरी जाको मेरी रूंको मेरे बदन को चुशु मेरी जाको मेरी रूंको मेरे बदन को चुशु छू मुझे जैसा भी हूँ अपनी हजूरी से छू मुझे जैसा भी हूँ अपनी हजूरी से भर मुझे मेरे मस अपनी मामूरी से भर मुझे जैसा भी हूँ अपनी मामूरी से भर मुझे मेरे मस अपनी मामूरी से भर मुझे मेरे मस अपनी मामूरी से मोती परस्टिश के चुनके तेरी नजर में करो भाहो में लेले खुदावन यही तमना करो भाहो में लेले खुदावन यही तमना करो सीच मुझे मेरे मस अपनी मामूरी से सीच मुझे मेरे मस अपनी मामूरी से अपनी मामूरी से अपनी मामूरी से अपनी मामूरी से हालेलूया हे प्रभु येसु मैं विश्वास करता हूँ आप हमारे बीच में हाजिर हैं हमें सामर्थ दीजिए चंगाई दीजिए हालेलूया जितने भी लोग गर्भ की बिमारी से पेडित हैं योटरिस के रोग से पेडित हैं येशु आपको अजाद करे वहले आमेन स्पॉंटलाइटस की बिमारी से प्रभू आपको अजाद करें माइग्रेन से आपको छुटकारा प्रदान करें कमर के दर्द से आपको छुटकारा प्रदान करें क्रोध की दुष्ट आत्मा से आपको छुटकारा प्रदान करें तंत्र मंत्र जादू टोने की दुष्ट आत्मा से आपको अजाद करें, ब्रेन टूमर की दुष्ट आत्मा से अजाद करें, हर प्रकार के स्किन के रोग, एलर्जी, रीड की हड़ी की बिमारी, लीवर के रोग, किडनी के रोग, फिर्दे के रोग, शरीर के असात्ते रोग और लाइलास बिमारियों से येशू आपको अज़ाद करता है वोले आमेन हालिलुईया येशू की स्तुति हो येशू को धन्यवाद येशू की अरादना हो येशू की महिमा हो येशू को धन्यवाद मेरे परिवार को हर परकार की बुराई से अजाद कीजिए मैं आपकी अराधना करता हूँ जह जेकार करता हूँ हलेलुया मुझे कर्ज से अजाद कीजिए कोट कचैरियों के केसिस से मुझे अजाद कीजिए मैं आपकी अराधना करता हूँ मैं आपकी महिमा गाता हूँ आपकी महिमा गाता हूँ हलेलुया दोनों हाथों को सीने पर लगाएं हम फिर से प्रबु से कहेंगे स्पर्श कर जितने भी लोग आंसू बहा रहे हैं जो कश्ट में हैं पेड़ित हैं कोई है जो इस वक्त बेड रिड़न है रो रो कर प्रार्थना कर रहा है प्रबु आपको आजाद कर रहे हैं कोई है जो कर्ज से डूबा हुआ है कोई है जो अपने जीवन से परिशान है येशु आपको हिम्मत और सांतवना प्रदान कर रहे है कोई नविवक जो अपनी कामों में सफलता नहीं प्राप्त कर पाता है प्रबु आपको सफलता प्रदान करते हैं एक परिवार जिसमें शान्ती नहीं है प्रबु आपको शान्ती प्रदान करता है एक दूसरे को शमा करना और प्रबु आपको अपने सानिद्ध से ब्लेस करेगा, मसा करेगा एक तमपती जिनके जीवन में शान्ती नहीं है, मन मुटाव है, लगातार लड़ते जगडते हैं प्रभू आप से निवेदन करता है कि एक दूसरे को शमा कर दो और प्रभू से कहना कि मुझे स्पर्ष कर दो प्रभू, मुझे स्पर्ष कर दो मेरी जाको, मेरी रूको, मेरे बदन पच्छू मेरी जाको, मेरी रूको, मेरे बदन पच्छू छू मुझे जैसा भी हूँ, अपनी हजूरी से चू मुझे जैसा भी हूँ, अपनी हजूरी से अपने दोनों हाथों को प्रभू क्यों बढ़ाते हुए चू मुझे जैसा भी हूँ, चू मुझे चू चू मुझे जैसा भी हूँ, अपनी हजूरी से सबी लोग गुठना टेकें, अपने हाथों को प्रभू की ओर बढ़ाएं मैं आपके लिए प्रार्थना करूँगा, प्रभू आपको आशिश दे और उसके बाद हम परंपरसाद की आशिश ग्रहन करेंगे सर्व शक्तीमान शाश्वत देयालो पिता इश्वर संसकार में उपस्तित मेरे प्यारे प्रभू येशू हम तेरी अराधना करते, तेरी मैमा गाते, तेरी जैजेकार करते हैं तू पाक है, तेरा नाम पाक है, तू सच्चा है, तेरा नाम सच्चा है तेरे इन बच्चों पर देया कर जो इस वक्त ऑनलाइन प्रार्थना में भाग ले रहे हैं ए प्रभु येशु तेरे इस प्रजा पर इनके परिवारों पर दया द्रिस्टी डाल दे जैसा इनोंने विश्वास किया वैसा इनके जीवन में पूरा हो जाए तेरी आत्मा इन पर अधिकार ले और तेरी दया इन पर सदा छाई रहे ए प्रभु येशु तेरे वचन के द्वारा आज ने चंगाई प्रदान कर इनके हिर्दे में इनके जीवन में जो चोटे हैं प्रभु येशु अपने पवित्र लहू से उन्हें साफ कर दे इनके जीवन में व्यक्तिगत रूप से तेरी शांती विराजे इनके परिवारों को अपनी रूप का दुगना मसा प्रदान कर बच्चों को उन्नती प्रदान कर सफलता दे जिससे कि ये सदा तेरी हजूरी में बने रहे हमारी प्रार्थना सुन ले हमारे उधार करता येशु प्रभु के द्वारा सबी लोग उठना ठीके पवित्र संसकार की आशिश हम ग्रहन करेंगे हम गीत आएंगे इस महान संसकार को इस महान संसकार को दंडवदवारं भार हो इस महान संसकार को बीति बिदि का उदार हो नवरीति का विस्तार हो देखना पाती आख जिसे दर्शाता विश्वास उसे इस महान संसकार को गंडवदवारं भार हो इस महान संसकार को पिता और पूतर इशर को महिमागान निरंतर हो उनी से प्रस्त्रित आत्मा को इस महान संसकार को गंडवदवारं भार हो इस महान संसकार को कर दो कर दो कर दो इस महान संसकार विए हो एक अज़ कर दो अज़ झाल कर भार कर दो रिस कर दो मेरा प्रभु मुझसे प्यार करता मेरा दिल उससे बर जाता मेरा प्रभु मुझसे प्यार करता मेरा दिल उससे बर जाता मेरा प्रभु मुझे से प्यार करता, मेरा दूस से बर जाता चाहे माबाप मुझे भूल जाएं मेरा प्रभु मुझे से प्यार करता, मेरा दूस से बर जाता झाल